गुड मॉर्निंग ओल मैं नवल आप लोगों का मेरे चैनल फेनगोर गूर्प पर स्वागत करता हूं लास्ट वीडियो में हम लोगों ने पेज टेबल में एड़र सांस देशन पेजिंग में पढ़ लिया था ठीक है अब इस वीडियो में हम पेज टेबल में जो एंटरी हो इसमें मैंने आपको उताया था कि जो नंबर ओफ इंटरी होती है नंबर ओफ पेज टेबल में एक एंटरी होगी होगी ठीक है अब पेज टेबल के अंदर इंटरी क्या होगी page table के अंदर entry अभी तक हम पढ़ रहे थी page table के अंदर entry क्या होगी frame number ठीके लेकिन इसके अलावा भी कुछ और entry page table के अंदर हो सकती है तो इस वीडियो में हम वो discuss करेंगे ठीके तो चल्ण यह start करते हैं यह क्या है कुछ fields हैं जो page table में हो सकती है जैसे frame number हमने already discuss किया हुआ है कि page table में frame number तो हो गई होगा ठीके यह क्या है यह क्या है essential field है ठीके compulsory field है जो page table में होगी ही होगी ठीके यह क्या है compulsory field है यह compulsory field है ठीके और frame number का use क्या है user क्या करेगा page number of user क्या करेगा जो logical address होगा logical address से जो logical address होगा वहाँ से page number लेगा ठीक है page number से क्या करेगा frame number उठाएगा frame number से यहाँ पर क्या physical address generate करेगा offset और frame number को add करके तो frame number तो हो गई होगा तो यह क्या है compulsory field है इसके बारे में हम अल्रेडी वीडियो में discuss कर चुके है अगर आप लोग इस वीडियो में नए आये हैं तो description में लिंक है वहाँ से देख सकते हैं कोछ यह fields है यह क्या है optional field है यह क्या है optional field है तो हम one by one इन fields को discuss करेंगे इस वीडियो में ठीक है तो चन्द यह start करते है पहनी field है invalid or invalid field valid or invalid field क्या है यह action में यह क्या है valid or invalid bit ठीक है बताब frame नंबर के साथ एक और special bit रहेगी valid or invalid bit ठीक है इस bit का use क्या है इस bit का use यह है कि जैसे मैंने आपको बताया कि माननो एक process है एक process की size है माननो process की size 16 byte और page size कितनी है माननो 4 byte ठीक है तो number of pages कितनी बनेंगे ठीक है तो action में हो सकता है कि action में हो सकता है कि इस particular process के लिए यह क्या है फोर प्रेम्स क्या है इस process के लिए अलोकेट हो गई ठीक है नेकिन एक हम टेक्निक और पढ़ेंगे डायनमिक पेजिंग नेक्स आफिर ठीक है यह वर्चन मेमोरी कंसेट पढ़ेंगे उसमें क्या होता है action में होता क्या है कि एक particular time duration में सारे pages का use हो ऐसा compulsory नहीं है फर से समझें मेंने क्या बोला कि इस process के four pages है तो ऐसा compulsory नहीं है कि यह four page same time पे क्या हो यूज हो ठीक है तो हो सकता है किसी time duration पे इसके cable page number zero page number one क्या है present है ठीक है और यह दो page number two और page number three क्या है present नहीं है यह क्या है भी artist से इनको load नहीं किया cable page number zero page number one को load किया क्योंकि same time पे इनकी need नहीं है और ऐसा क्यों करते हैं हम आगे की videos में पढ़ेंगे ठीक है तो अब होगा क्या अब होगा क्या यह पूरा जो address space है यह पूरा address space किसको allocate है इस process को इस process one को ठीक है यह पूरा address allocate है इस process one को अब माननो कोई अगर request generate हुई page number two की कोई request generate हुई page number two की process one की page number two की तो वो कहां पर सर्च करेगा इस particular frame में सर्च करेगा नेकिन इस particular frame में यह page क्या है present नहीं है ठीक है यह address तो इस process का है मनना भी address space process को locate हुआ है नेकिन यह particular page इस frame में present नहीं है तो यह bit क्या set होगी invalid ठीक है अगर माननो किस page के निए request हाई page number zero के निए तो यह present है तो यह bit क्या set होगी इसके निए इस frame में यह bit क्या set होगी valid bit one ठीक है तो होता क्या है जैसे पी टू के निए request generate कोई ठीक है पी टू यहाँ पर present नहीं है यहाँ पर पी टू की bit क्या set है invalid तो क्या होगा फिर hardest से पी टू पेज को क्या किया जाएगा लोड किया जाएगा ठीक है तो यह valid और invalid bit क्या बताती है कि यह particular page है वो valid है या नहीं है यह present है या नहीं है ठीक है तो हर एक frame के साथ frame number के साथ क्या है वैलेड और invalid bit भी present होती है जो यह बताती है कि यह particular page present है valid है या नहीं है ठीक है next bit है protection bit protection bit का use क्या है तो देखने ते हम जो भी process है जो भी process है माननो यह process है तो यह number of pages है ठीक है तो एक particular user है यह user है यह इन pages को क्या करना चाहता है access करना चाहता है तो operating system क्या करता है operating system की यह responsibility है कि इसको protection provide करें protection provide कैसे करता है कि माननो यह p0 page है तो आप इस user को privilege है के वाल कि इस p0 page को read कर सकता है ठीक है तो इसकी protection bit क्या set होगी read on ली ठीक है हो सकता है इस user को p1 page के निए अग्राइच हो कि इसमें write भी कर सकता है तो इसकी protection bit क्या set हो गई write ठीक है तो protection bit क्या मतलब है कि अगर मानो p0 में कि इवाल read only bit क्या है set है तो user p0 पे write नहीं कर सकता इस तरह से उपनिस्सिटम क्या करता है P 0, को Protect कर रहा है ठीके, तो protection bit किसमेगे set होती है protection bit होती है कि user को privilege क्या है यूजर इस particular page पे read कर सकता है या right भी कर सकता है ठीके, तो मतलब ये particular page read only mode में open होगा या right भी कर सकता है तो यह protection bit के थूप मालूम चाजता है, तो हर एक frame में, यह frame number के साथ क्या protection bit भी set होती है, जिससे मालू होता है कि यह optional है, ठीक है, operating system तो operating system वेरी करता है, किसी operating system में यह functionality होगी, किसी operating system में हो सकते है, functionality now, ठीक है, next है direct event, direct event यह एक और modify bit भी कहते हैं, ठीक है, यह काफी important concept है, पर विश्ट कार्ट गेट में कॉश्चन पूचे गए हैं इस बार भी एक कॉश्चन पूचा गया था तो डाटी मिट होता क्या है कि देखो यह पर जो भी पेज हैं आप समझेए पेज कहां से लोड हो के आरे हैं एक्षोन में process सबसे पहने कहां पर प्रजएंट होगी the hards में सबसे पहने कहां पर प्रजएंट होगी hards में ठीक है जब user उसको एक्सिस करना चाहता है तो hards से process Android के कहां पर आती है main me employee में ठीक है और उसकी value मानों उसने, उसको write privilege भी थे, तो उसने value update कर दी क्या? 4, क्या कर दी? 4, अब अगर वो page modified हो गया, अगर पेज में user ने कुछ भी write operation परफॉर्म किया है, तो वो जो भी operation किया है, वो क्या है? hard disk में भी write back होने चाहिए, क्यों होने चाहिए? क्यों कि ये तो, क्या है? जैसे ये क्या है, process terminate होगी, तो ये क्या है, जो भी उसने operation modify किये है, ये सब क्या हो जाएंगे? when is हो जाएंगे? ठीक है? तो user अगर कुछ भी modify करता है, तो उसको write back करना होगा, ठीक है? तो ये कैसे मानों चलता है? जैसे user कुछ भी modify करता है, तो उसकी direct event set हो जाती है, one मत इसमें क्या है, user ने modify किया है इस page को, और अब इस page को write back करना compulsory है, इसका मतलब क्या है, कि जैसे मानों कोई page आया, ठीक है? उसमें कोई भी write back operation किया, तो direct event क्या करेगा? अगर कोई भी modification किया, तो direct event one set कर देगा, अब अगर मानों कोई भी user थाया, user 2, ठीक है? और उसको एक नए page की जरूवत है, और मानों यहाँ पर space available नहीं है, तो इसको swap out होगा यह, और नए page swap in होगा, यह सब हम demand paging में पढ़ेंगे, तो जैब इस swap out होगा, तो इसको सीरे swap out नहीं करेंगे, इसकी direct event one set है, तो सबसे पहने इसको hards में write back भी करना पड़ेगा, ठीक है? क्यों क् किसी भी page में modification हुए है, तो hard disk में भी क्या होना चाहिए, save होना चाहिए, तो अगर modification करता है, तो 30 bit क्या है, one set हो जाती है, ठीक है, next है reference bit, reference bit का क्या use है, reference bit का use हम आगे समझेंगे, जब page replacement algorithm पढ़ेंगे, page replacement algorithm में क्या होता है, कि जब कोई particular page swap out होता है, और कोई particular page swap in होता है ठीक है, तो swap out या swap in होता है, तो इसके लिए कई strategy होती है, तो ठीक है, एक strategy है मानुक LRU, इसमें होता है least recently used, मतना हमने कौन सा page अभी थोड़े time पहने ही refer किया है, ठीक है, तो ये reference bit से मानुक चलता है, कि कौन सा page refer किया गया है, ठीक है, तो जो page refer नहीं किया गया है, एक particular time duration तक, और इसको क्या करते हैं, हम swap out करते हैं, और इसको swap in करते हैं, तो ये सब किसके help से होता है, reference bit की help से, ठीक है, तो आई अब आपको ये सब bit समझ में आई होगी, ये सारी optional field होती है, जो OS to OS क्या करती है, बैरी करती है, ठीक है, और frame number क्या है, compulsory field है, ठीक है, तो ये पसंद आई है, तो आप इसको like और अपने friends के साथ share ज़्यूद कीजिए, और अगर आप में तक आपने मेरा चनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आप मेरे चनल को सब्सक्राइब करनेजिए, बैल आइकन को प्रेस करनेजिए, ताहिए आपको notification मिनते रहे, thank you